राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे हैं हमारे लाल लब राम लला अभी दिव्य मंदीर में रहेंगे अगले ही दिन भव्य राम मंदीर का कपाच आम लोगों के लिए खुला भक्तों की अपार भीड़ उमरने लगी थी मंगलवार को तो एक दिन में पाँच लाज से ज्यादा भक्तों ने राम लला के दर्शन की मंदिर में भारी भीड को देखते हुए सीम योगे खुद आयोध्या पहुँचे आला अपसरों के साथ मिटिंग की फिर सोशल मीडिया पर ट्वीट भी किया और यहांकी विरासत राम से है और इसी रामराज को दर्शाती इस बार की ज्याकी भी है जाकी में सब से आगे राम मंदिर है आयोध्या के राम मंदिर की तरह जाकी के मंदिर को भी भव्य रूप से सजाया गया है जिसमें खास नकाशी की गई है जबकि दीवारों पर उकेरी गई मूर्तियां राम मंदिर की शोभा बढ़ा रही है मंदिर के ठीक आगे बड़े-बड़े अक्षरों में प्रदेश का नाम उत्रप्रदेश लिखा हुआ है जिसे तीर और धनुष के जरिये खास आकार दिया गया है इसके साथ ही प्रभुराम के आयोध्या आगमान के प्रतीक स्वरूप होने वाले दीपोत्सव को भी बड़ी खूबसूरती से दर्शाय आगया है इसमें महिलाएं सर्यू घाट पर दीप तयार करती दिख रही है यूपी की पहचान अभी एक ताज महल से हुआ करती थी वेकिन अभी ये पहचान मिट रही है और दुनिया उत्तरप्रदेश को राम के नाम से जान रही है इस पे तो हर एक हिंदू को गर्व चट करना चाहिए क्योंकि हमारे योगी जी और मोदी जी ने जो किया है उसके वज़ोलग हर एक हिंदू आज गर्व कर रहा है कि हमें मौका विला पर राम लला का मंदिर स्थाबित करने का और से पुरी दुनिया को दिखाने का कि जैसे हमारे ही राममंदीर बना है वैसे हम और भी आगे बढ़ेंगे और एक हिंदू का राज स्ठाबित करके रहेंगे हर जगह पे तंतर दिवस के उपर में पूरे भारत तो पूरे गणतंतर मनाएगा ही साथ में आयोध्या का जो उत्साव रहोगा अथी बिशेश्ट होगा जगो 26 तारिकी जो प्रेड जनवरी आएगी राममंदीर एक भवेज जागी के रूप में सामने आएगी और अब की बार हमारे साक्षात प्रभू बिराजमान हो चुके है अब हम उनके देरे नहीं है अब तो हम यह कहेंगे 26 तारिके साथ आप यहां भी आईए और बड़ लगेगा उपिक की जहांकी में आगे आगे राम है तो ठीक पीछे के ट्रेलर पर साधुों को आर्के देते दिखाया गया है जोकि प्रयागराज में होने वाले माग मेले और 2025 में होने वाले महाकुंब के पतीक हैं दुनों साधुों के बीच में कलश को भी स्तापित किया जबकि साधुओं के ठीक पीछे हाल ही में शुरू हुई दिल्ली से मेरट के बीच रैपिड ट्रेन की जलक है दिल्ली गाजियाबाद मेरट को जोड़ने वाली रैपिड ट्रेन का नाम हाल ही में बदलकर नमो भारत कर दिया गया है यूपी की जहाकी में विकास दिखाई देता है भक्ती दिखती है तो शक्ती भी है नमो भारत के ठीक उपर रक्षक शित्र में भारत का नाम रोशन करने वाली ब्रमोस मिसाईल को दिखाया गया है यह नहीं गणतंत्र दिवस के मौके पर कर्तव व्यपत पर प्रदर्शित होने वाली उत्रप्रदेश की जहाकी में अगली तस्वीर दुनिया के चौते सबसे बड़े इंटरनाशनल एरपोर्ट जेवर की है जेवर एरपोर्ट अंतराश्ट्रिय ग्रीन फिल्ड एरपोर्ट के रूप में भी जाना जाता है इसके साथ ही UP की जहाकी में नॉइडा में बनी एशिया की सबसे बड़ी मोबाइल मैनुफेक्चरिंग फैक्टरी और UP के मोबाइल मैनुफेक्चरिंग का हब बनने के प्रतीक के तौर पर लिया गया है इसके ठीक पीछे LED स्क्रीन पर एक्स्प्रेस वे प्रदेश के रूप में UP को दिखाया गया है तिल्ली ही नहीं उत्तर प्रदेश में होने वाले रिपब्लिक दे परेड भी इस बार राम मैय है जहांकी के लिए राम मंदिर के हूँ बहु मौडल तयार किये जा रहे है जिसमें कमल के फूल पर राम लला को विराजमान किया जाएगा इस दौरान सद्भाव की मिसाल भी देखने को मिली क्योंकि राम मंदिर के मौडल बनाने वाले मुस्लिम समुदाय से है बारोखान अपने 15 लोगों की टीम के साथ पिछले 13 दिनों से मंदिर के मौडल बनाने में जुटे हैं तो 500 साल की प्रतिक्षा के बाद आयोध्या धाम में प्रवशी राम का मंदिर बनकर तयार है और प्रवशी राम लला उसमें विराजमान हो गए है लेकिन कितनी खुबसूरत बात है कि वहां मंदिर बना और सदभाव देखे यहां पर दिखाई दे रहा है 26 जनवरी को जहांकिया निकाली जाती है विदानसभा मार्क पर उसमें भी इस बार मंदिल का मौडल खास तोर पर बनाया गया है और उसे बनाने वाले कौन है नाम खुदी जा लिए मौमद फारुक फारुक साब ने ये मंदिर का मौडल बनाया है मंदिर बनाया है देखे ये पूरा मंदिर है आप देखेंगे उसी पैटन पर जो गर्ब ग्रे है जो पांच मंडप है जोतने मंजला वो मंदिर रखा गया है वो सब हूब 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 यहां पर उके रहा है तो फारुक साब जोतने बनाने वाले उनके नाम एक बर बता देंगे आपकी टीम के जो लोग है नाम इसमें गुद्डू है संदीब है इरसाद है राहूल है और छोटू है मुन्ना है पूरे मतलब सदभाव के साथ बनाया है बिना मजहब की दीवारों के रहान है फरहान है यह सब मिल गे अच्छा मंदिर बना रहे थे तो भाव क्या था आपका भाव क्या था कि इसको बनाना है अपने साब से खुबसूरत बने आप चाहते थे कि मंदिर खुबसूरत बने कि काम में कोई आए बिना हो काम को भी जो लेके चले तो जब हमको सुन्दर लगेगा तो सब को सुन्दर लगेगा वो मैं सवाल इस वह से पूछना हूँ कि लोग कहते हैं कि साब मुस्लिम लोग जो है कामी नहीं कर सकते अपने घर में बैठें फिर 26 जन्वरी को दिल्ली में गणतंत्र दिवस परेड में सूला राज्ये केंदर शासित प्रदेशों नौ मंत्रालियों और सेवक्षेत्र की चार जाकियों सहित उल्तीस जाकियां शामिल होगी खासपतिक इस बार दिल्ली, पंजाब और पश्चिम बंगाल की जाकी 26 जन्वरी की परेड में शामिल नहीं हो रही है जिस पर सियासत भी शुरू है पंजाब के सीम भगवंत मानने आरोप लगाया कि भेदभाव के चलते दिल्ली और पंजाब की जाकियों को रिजेक्ट कर दिया गया जबकि जाकियों का सेलेक्शन रक्षा मंत्राले की एक्सपर्ट कमीटी कई राउंड के बाद करती है और जो भी पैमाने पर खारा नहीं उतरता उसे रिजेक्ट किया जाता है अयोध्या से गौरफ श्रिवास्तव और लखनव से मनीश यादव के साथ विरो रिपोर्ट टाइमस्नाओन भरत